14 जुलाई को चंद्रयान 3 मिशन के सफल लॉंच के बाद से ही पूरी दुनिया की नजर चांद पर उसकी लेंडिंग पटिकी हुई है। की सतय पर लेंड कर सकता है। तो आईए जानते हैं लेंडिंग से पहले और बाद में क्या कुछ है खास इस मिशन में। साउथ पोल पर उतर कर अपना आगे का एस्परिमेंट जो है वो पूरा करेगा। लेकिन सॉफ्ट लेंडिंग से पहले चंद्रयान 3 पर टिकी रहेंगी निकाहें। अभी तक जिस तरह से इसरों ने सुनिश्चित किया है कि हमारा मिशन जो है वो काफी स्टेबल है और अभी अपने आखरी किलोमीटर्स का सफर है उसके लिए पूर्टा तयार है। अभी तक तो कोई इस तरीके की खबर नहीं है कि हमें लास्ट मिनिट चालेंजिस फेस करने पड़े पर स्टिल सॉफ्ट लेंडिंग जो है अभी भी हमारे लिए एक मेजर कंसर्न है जब तक हम चंद्रमा की सतय पर आसान से सेफली जो है लेंड नहीं कर जाते तब तक करे का की उत्रने से पहले सुनिश्चृत करेगा की सेफ लाझनिंग के लिए यह सही समय है या नहीं अगर आठकडों के दोरान यो पाया गया समय उचित नहीं है तो समय बतला जाएक, अगर वह यह सुनिश्चित करेगा कि मिशन को आगे बढ़ाया जाए अक्सेंट किया जाए तो इस तरीके के decision भी जो है हमारा विक्रम लैंडर ले सकता है अगर हमारे हिसाब से जिस तरह से plan किया गया अगर सिती उस तरह से अनुकूल नहीं रही तो लैंडिंग होना एक बहुत बड़ा concern है साफ लैंडिंग अगर एक बार हो जाती है तो प्रज्ञान रोवर जो है विक्रम लैंडर से अलग होगा और आगे का कारी जो है वो प्रज्ञान रोवर सते की analysis करके experiments को आगे बढ़ाएगा लैंडिंग के बाद आगे क्या होगा चांद पर लैंडिंग के बाद भी चौदा दिन है बेहत जरूरी चौदा दिन का ये पूरा mission profile है ये पूरा mission 14 दिन के लिए program किया गया है तो 14 दिन जो है चंद्रमा के उस सते पर उजाला रहेगा जिस सूरे की प्रकाश को इस्तमाल करकर solar panel का इस्तमाल किया जाएगा को